नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि DC Molar M टाबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, DC Molar M टाबलेट को कैसे लेना चाहिए, और DC Molar M टाबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि DC Molar M टाबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए, DC Molar M एक ब्रेंड नेम है, DC Molar M टाबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, DC Molar M टाबलेट के अंदर सौल कंपोजिशन डाइसाइक्लोमिन 10MG और मेफनामिक एसिट 250MG होता है, DC Molar M टाबलेट का उप्योग मुख्य रूप से पेट दर्द को ठीक करने के लिए DC Molar M टाबलेट का उप्योग किया जाता है, इसके अलावा पत्री का दर्द होने पर और महिलाओं में मासिक धर्म के दोरान भी दर्द से राहत पाने के लिए DC Molar M टाबलेट का उप्योग किया जाता है, DC Molar M टाबलेट पेट के दर्द को ठीक करती है, साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में DC Molar M टाबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में DC Molar M टाबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं, जैसे उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, चक्कर आना, सीने में जलन होना, दस्त होना, नींड आने में परेशानी होना, कब्स होना, बधहजमी होना और मुँ में सुखापन होना आधी साइड इफेक्स DC Molar M टाबलेट की वज़ह से हो सकते हैं, अब हम डिसकस करेंगे की DC Molar M टाबलेट को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है, आम तोर पर बारा वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर DC Molar M टाबलेट को दिन में दो से लेकर तीन बार लेने की सलाह देते हैं, DC Molar M टाबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले, अब हम दिसकस करेंगे कि DC Molar M टाबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए, लिवर या किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर DC Molar M टाबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं है, इसलिए यदि किसी व्यक्ति को किड्नी या लिवर की कोई गंभीर बीमारी है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए, DC Molar M Tablet को लेने के बाद जाइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है क्योंकि DC Molar M Tablet को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को चक्कर आ सकते हैं प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए DC Molar M Tablet का सेवन करना सुरक्षत वर रेक्मेंडेड नहीं है DC Molar M Tablet मा के गर्ब में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुँचा सकती है और स्तनपान करा रही महिलाओं में DC Molar M Tablet मा के दूद के जरीए बच्चे तक पहुँच सकती है और दूद पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्ट्स पैदा कर सकती है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को DC Molar M Tablet को डॉक्टर की सला के बिना नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका DC Molar M Tablet से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं